आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।
ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में ड्रोन शो का आयोजन। लखनऊ से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ड्रोन के जरिए यूपी सरकार का विजन दिखाया गया। राम मंदिर समेत धार्मिक स्थलों को दर्शाया गया। छह सौ ड्रोन से यूपी के विकास की गाथा का प्रदर्शन हुआ। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में ड्रोन शो का आयोजन किया गया। लखनऊ से खबर आपको बता रहे हैं, ड्रोन के जरिए यूपी सरकार का विजन दिखाया गया। राम मंदिर समेत धार्मिक स्थलों को दर्शाया गया। छह सौ ड्रोन से यूपी के विकास की गाथा का प्रदर्शन हुआ। दबंगों ने युवक पर वार किया है। लहूलुहान युवक थाना चौकी के चक्कर लगा रहा है। कानपुर से खबर आपको बता रहे हैं, कल्याणपुर के पनकी रोड चौकी क्षेत्र में दबंग ने युवक को लहूलुहान किया है। दबंगों ने युवक पर उस तरह से वार किया। लहूलुहान युवक थाना चौकी के चक्कर लगा रहा है। कानपुर से खबर आपको बता रहे हैं, कल्याणपुर के पनकी रोड चौकी क्षेत्र में दबंग ने युवक को लहूलुहान किया है। दबंगों ने युवक पर उस तरह से वार किया। लहूलुहान युवक थाना चौकी के चक्कर लगा रहा है। कानपुर से खबर आपको बता रहे हैं, कल्याणपुर के पनकी रोड चौकी क्षेत्र में दबंग ने युवक को लहूलुहान किया। दबंगों ने युवक पर उस तरह से वार किया। लहूलुहान युवक थाना चौकी के चक्कर लगा रहा है। इस खबर पर हमारे संवाददाता उपेंद्र हमसे जुड़ेंगे। उपेंद्र, कानपुर में दबंगों द्वारा युवक को लहूलुहान किया गया है, क्या कुछ पूरा मामला है?
मयूरिया तो कानपुर कल्याणपुर थाना क्षेत्र का पूरा मामला है। इसमें जो जो युवक जो लहूलुहान है उसको साफ कहना है कि जो जुए के जो जुए की फर्ज चलती है उसको लेकर जो पैसों को लेकर विवाद हुआ। इसमें देखा है तो दबंग जो है राशिद और उसका जो देखा है तो इसमें एक जो दबंग और इसका नाम सामने नहीं आया। राशिद को जो है पीड़ित तहरीर के आधार पर जो है गिरफ्तार कर लिया गया। उसको देखा जाए कहीं ना कहीं पुलिस की तफ्तीश जारी है और जो पीड़ित घायल था उसको मेडिकल के लिए थाना भेजा गया।
जी धन्यवाद उपेंद्र तमाम जानकारियों के लिए।
फरीदाबाद से बड़ी खबर सामने आ रही है। नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म किया गया है। बड़ी खबर आपको फरीदाबाद से बता रही है। घर में घुसकर युवक ने जबरन दुष्कर्म किया है। पीड़िता के भाई ने आरोपी युवक से मारपीट की। मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी को हिरासत में लिया। पीड़िता का सिविल अस्पताल में मेडिकल कराया गया है। बड़ी खबर आपको फरीदाबाद से बता रही है। मामले की जांच में पुलिस जुटी हुई है। फरीदाबाद से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म किया गया है। घर में घुसकर युवक ने जबरन दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया है। पीड़िता के भाई ने आरोपी युवक से मारपीट की। मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी को हिरासत में लिया है। पीड़िता का सिविल अस्पताल में मेडिकल कराया गया। मामले की जांच में जुटी पुलिस। इस खबर पर हमारे संवाददाता मनोज हमसे जुड़ेंगे। मनोज, फरीदाबाद से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म किया गया है। क्या कुछ पूरा मामला है?
मयूरी बता दें, फरीदाबाद के गाजीपुर डुआ का ये मामला है, जहां पर नाबालिग लड़की घर में अकेली थी और परिजन जो हैं जो उससे वो ड्यूटी पर गए हुए थे। तभी पास में रहने वाले जो कुछ यु, युवक हैं उन्होंने लड़की को अकेला देखकर घर में उसे उसे दबोच लिया और उसके साथ दुष्कर्म किया है। हालांकि इस दुष्कर्म के मौके पर जो पीड़िता जो लड़की का भाई है वो घर में पहुंच पहुंच गया था, जहां पर उस जो पीड़िता का जो भाई है उसको भी पकड़ के उसके साथ मारपीट की है। और कहीं ना कहीं इस तरह का जो जो मामला है वो कहीं ना कहीं गलत है, क्योंकि लगातार जैसे बात देखी जाती है कि क्योंकि नाबालिग लड़की है, लड़की नाबालिग है और उस, उस परिजन घर में कोई नहीं थे, उन, उसके साथ दुष्कर्म किया गया है, वो कहीं ना कहीं निंदनीय घटना है। जी
मनोज, पुलिस द्वारा इस पूरे मामले पर क्या कुछ कार्रवाई की गई है?
पुलिस की तरफ से अब तक इस मामले में एक युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है और तमाम जो पहलू हैं वो पुलिस जांच कर रही है कि कौन कौन इसमें इस मामले में शामिल था और पुलिस की तरफ से आरोपी को जल्द ही पकड़ने की बात की, की, की जा रही है और जो लड़की है उसका पोस्टमार्टम करा के पुलिस की आगे आगामी जो कार्रवाई है वो पुलिस की तरफ से की जा रही है।
जी धन्यवाद मनोज तमाम जानकारियों के लिए। बुलंदशहर से बड़ी खबर सामने आ रही है। युवक की चाकू से गोद कर हत्या किया गया है। हत्या कर आरोपी मौके से फरार हुआ है। मामूली सी कहासुनी को लेकर विवाद हुआ था। बड़ी खबर आपको बुलंदशहर से बता रहे हैं। मौके पर पहुंची पुलिस और फोरेंसिक टीम जांच पड़ताल में जुटी। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा।
बुलंदशहर की स्याना कोतवाली क्षेत्र के बहरा फिरोजपुर गांव का मामला बताया जा रहा है। बुलंदशहर से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां युवक की चाकू से गोदकर हत्या की गई है। नशे में धुत कार चालक ने बीच सड़क में डिपो रोककर उरई से लौट रही राठ डिपो की बस चालक और कार चालक ने जमकर मारपीट किया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। आधा घंटा चला हाई वोल्टेज ड्रामा, सड़क के दोनों ओर लंबा जाम लगा रहा। राठ नगर के चोपड़ा गेट का मामला बताया जा रहा है। नशे में धुत कार चालक ने बीच सड़क डिपो में रोककर हंगामा किया है। हमीरपुर से खबर आपको बता रहे हैं, उरई से लौट रही राठ डिपो की बस रोककर हंगामा किया गया है। बस चालक और कार चालक ने जमकर मारपीट की है। आधा घंटा चला हाई वोल्टेज ड्रामा, सड़क के दोनों ओर लंबा जाम लगा रहा।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।